नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। मध्य प्रदेश सरकार कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर एक्शन में आ चुकी है। इसको लेकर सूबे के मुखिया शिवराज सिंह ने आपको बताते चले अधिकारियों के साथ बैठक की और कई निर्देश जारी कर दिए। सीएम ने कहा है कि स्कूल में बच्चे 50% क्षमता के साथ आएंगे और ऑनलाइन क्लास जारी रहेगी। इसके साथ ही उन्होंने प्रदेशवासियों से सावधानी बरतने की भी अपील की। इस बैठक में यह भी तय किया गया है कि स्कूल जाने के लिए छात्रों को परिजनों की मंजूरी लेनी ही पड़ेगी और जब परिजन चाहेंगे तभी बच्चे स्कूल जा सकते हैं। इसके अलावा शादी समारोह पर पाबंदी नहीं लगाई गई है, लेकिन समारोह पर प्रशासन सख्त नजर रखेगा। वहीं पिछले एक महीने में विदेश से लौटने वाले लोगों की दोबारा जांच होगी और मध्य प्रदेश में पिछले 50 दिनों में 506 केसेस सामने आ चुके हैं। आपको बताते चले जिनमें से 5 लोगों की जान भी चली गई है। बैठक के बाद शिवराज ने बताया है कि कोरोना वायरस के नए वेरिएंट के विदेश में फैलने की सूचना मिली, इसलिए हमने मध्य प्रदेश में सतर्कता के लिए कुछ निर्णय लिए। केंद्र सरकार की गाइडलाइन के साथ ही कुछ अतिरिक्त सावधानियां बरती जाएंगी। सीएम ने यह भी बताया है कि एमपी के दो शहरों भोपाल और इंदौर में ही कुछ पॉजिटिव केसेस सामने आए हैं। हालांकि इनकी संख्या इतनी नहीं है कि डर पैदा करे, लेकिन सावधानी बरतनी बेहद जरूरी। सीएम ने प्रदेशवासियों से अपील की है कि जागरूक रहें, मास्क लगाएं और यथासंभव दूरी बनाकर रखें। जरा भी लक्षण दिखे तो तुरंत टेस्ट करवाएं। तो विदेश से भारत आने वाले यात्रियों में मिले केस धड़कने बढ़ाने लगे हैं। कुछ ऐसा ही डर मुंबई के पास डोंबिवली में नजर आया है। आपको बताते चले डोंबिवली में विदेश से आया यात्री कोरोना पॉजिटिव पाया गया। ये 24 को शख्स दक्षिण अफ्रीका से दिल्ली आया था। मुंबई पहुंचने पर रिपोर्ट में कोरोना पॉजिटिव आया है। शख्स ओमिक्रॉन वेरिएंट है या नहीं, इसके जांच के लिए नमूने लैब में कल्याण डोंबिवली महापालिका में भेज दिए गए। व्यक्ति के परिवार के लोगों की भी जांच की जा रही है। इसके साथ ही दक्षिण अफ्रीका से बेंगलुरु लौटे दो लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए। एयरपोर्ट पर दोनों व्यक्तियों के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद उन्हें आइसोलेट कर दिया गया। हालांकि अब तक इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई है कि इन दोनों लोगों में कोरोना का नया वेरिएंट पाया गया है या फिर नहीं। फिलहाल सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेज दिए गए। तो कोरोना का नया रूप ओमिक्रॉन दुनिया भर में फैल रहा है। WHO ने ओमिक्रॉन को लेकर भारत को सावधान रहने की भी सलाह दे दी है। वहीं सरकारें भी अब हरकत में आ चुकी हैं, निगरानी बढ़ा दी गई। भारत में कोरोना वायरस के इस वेरिएंट की रोकथाम के लिए छह राज्यों ने पहले से ही तैयारियां शुरू कर दी हैं। दिल्ली, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, उत्तराखंड की सरकारों ने इस बारे में जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए। इसी बीच देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक हाई लेवल मीटिंग की है, जिसमें देश में कोविड 19 से जुड़े हालातों पर चर्चा करते हुए अतिरिक्त सतर्कता और सावधानी बरतने की बात की गई है। WHO ने जो ताजा अपडेट जारी किया है उसके मुताबिक कोरोना पीड़ितों को फिर से कोरोना होने का खतरा है। अभी पुरानी वैक्सीन के ओमिक्रॉन पर काम करने का सबूत नहीं मिला। यही वजह है कि भारत सरकार भी इसे गंभीरता से ले रही।
एक दिसंबर से लागू हो रही विदेश से आने वाले यात्रियों के लिए नई गाइडलाइंस जारी की गई हैं। बारह देशों से आने वाले यात्रियों को कोरोना नेगेटिव होने पर ही यात्रा की अनुमति दी जाएगी, लेकिन दिक्कत यह आ चुकी है कि ओमिक्रॉन सोच से भी तेजी से फैल रहा है। ताजा मामले कनाडा से सामने आए हैं। कनाडा में नाइजीरिया से आए दो लोग ओमिक्रॉन पॉजिटिव पाए गए, जबकि नाइजीरिया में माइक्रोन का कोई केस नहीं है। आपको बताते चलिए, इसके मायने ये है कि माइक्रोन अनुमान से भी ज्यादा तेजी से अब विश्व में फैल रहा। लखीमपुर खीरी के तिकुनिया कांड मामले में केंद्रीय मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे और आरोपी आशीष मिश्र मोनू की जमानत याचिका पर लखनऊ में सुनवाई होगी। जिला अदालत से जमानत अर्जी खारिज होने के बाद अब मुख्य आरोपी आशीष मिश्र मोनू ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चलें, हाईकोर्ट के इस मामले पर आज सुनवाई करेगा और आशीष मिश्र मोनू की याचिका पर जस्टिस करुणेश सिंह पवार की अदालत में सुनवाई होगी। वहीं लखीमपुर की घटना को लेकर विपक्षी दल सरकार को सदन में घेरने की तैयारियों में अब जुट चुके। विपक्षी दलों की कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा लोग मुद्दों को लेकर सरकार को घेरे। दरअसल तीन अक्टूबर को तिकुनिया कस्बे में किसानों के विरोध प्रदर्शन के दौरान तेज रफ्तार थार गाड़ी से कुचलकर किसानों की जान चली गई थी। किसानों की मौत के बाद मौके पर हिंसा भड़क उठी। इस हिंसा में आठ लोगों की जान चली गई थी। गाड़ी से कुचलने की घटना का आरोप आशीष मिश्र मोनू पर लगाया गया। मोनू इस मामले में मुख्य आरोपी हैं और इससे पहले की सुनवाई के दौरान बचाव पक्ष की ओर से जिला जज की अदालत में सुनवाई के दौरान कहा गया कि मोनू झूठा फंसाया जा रहा है। जिला जज मुकेश मिश्र ने 15 नवंबर को आरोपी मोनू की जमानत अर्जी खारिज कर दी थी, जिसके बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट के लखनऊ बेंच में आशीष मिश्र की ओर से इक्यावन बिंदु को उठाते हुए जमानत के लिए अर्जी पेश की गई। तो दिल्ली में आज से सभी कक्षाओं के लिए स्कूल खुल जाएँगे। वर्क फ्रॉम होम भी खत्म हो रहा है। दिल्ली सरकार ने इस बारे में लेटर जारी कर कर जानकारी दी है। शिक्षा मंत्री ने ट्वीट कर बताया है कि राजधानी में स्कूल उनतीस नवंबर से खुलेंगे। दिल्ली में स्कूल प्रदूषण के बढ़ते स्तर के कारण बंद कर दिए गए थे। सुप्रीम कोर्ट से लेकर सरकार तक सभी ने दिल्ली एनसीआर में स्कूल को बंद करने पर सहमति जताई थी, जिसके बाद बच्चों को प्रदूषण से बचाने के लिए स्कूलों को अगले आदेश तक के लिए बंद कर दिया गया था। हालाँकि बाद में सरकार ने बुधवार को जानकारी दी थी कि उनतीस नवंबर से सभी स्कूल खुल जाएँगे और इसी कड़ी में आपको बताते चले, शिक्षा मंत्री ने बताया कि सभी कक्षाओं के लिए स्कूल सोमवार से खुलेंगे। उधर दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। पिछले हफ्ते कोर्ट ने कहा था कि दिल्ली में हर मौसम में होने वाले प्रदूषण पर वैज्ञानिक अध्ययन किया जा रहा है। इसके आधार पर सरकार को साल भर के लिए ठोस योजना बनानी चाहिए।
तो दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण के मामलों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होगी। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट की ओर से सख्त रवैया अपनाने के बाद दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण को कम करने के उपायों पर कई फैसले लिए गए थे। प्रदूषण के मामले आपको बताते चले, आज जो है सुनवाई होनी है। तीन जजों की बेंच ये सुनवाई करेगी और इस बेंच में CJI N V Ramana, justice D Y Chandrachud और जस्टिस सूर्यकांत शामिल हैं। पिछली सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने प्रदूषण के स्तर कम करने के लिए निर्माण से संबंधित सभी कार्यों पर रोक लगाने का आदेश जारी कर दिया था। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने यह भी आदेश दिया था कि गैर प्रदूषणकारी गतिविधियों जैसे प्लम्बर, इंटीरियर, डेकोरेशन, इलेक्ट्रीशियन के काम को बंद नहीं किया जा सकता। अपने आदेश में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि जितने दिन काम बंद रहेंगे उतने दिन के पैसे राज्य सरकार निर्माण कार्य मजदूरों के लिए बनाए गए फंड से इन मजदूरों को पैसा देगी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से प्रदूषण से जुड़े कई अन्य मामलों को लेकर भी जवाब मांगा था। बताते चले कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की ओर से बताया गया था कि रविवार को वायु गुणवत्ता सूचकांक शाम छह बजकर पांच मिनट पर चार सौ आठ था। एक्यूआई को शून्य और पचास के बीच अच्छा, आपको बता चले इक्यावन और सौ के बीच संतोषजनक, एक सौ एक और दो सौ के बीच मध्यम, दो सौ एक और तीन सौ के बीच खराब और इसके साथ साथ तीन सौ एक और चार सौ के बीच की बात करो तो ये बेहद खराब श्रेणी में माना जाता है। तो वहीं चार सौ एक और पाँच सौ के बीच गंभीर श्रेणी में इसको रखा गया। तो 25 दिसंबर को महाराजा सूरजमल के बलिदान दिवस पर मानव श्रृंखला का भरतपुर से दिल्ली तक आयोजन किया जा रहा है और इसको लेकर गांव आपको बता चले बरौली रान में एक कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम में ग्रामीणों को संबोधित करते हुए विधायक जोगिंदर सिंह अवाना ने कहा है कि मैं मानव श्रृंखला के लिए अपना पूरा समर्थन देता हूं। महाराजा सूरजमल 36 कौमों को साथ लेकर जनहित के कार्य करते थे, लेकिन बड़ा अफसोस है कि वीर शिरोमणि महाराजा सूरजमल की शौर्य गाथाओं का इतिहास में कहीं कोई वर्णन ही नहीं। भरतपुर के संस्थापक महाराजा सूरजमल को भारत के इतिहास में जरूर सम्मिलित करना चाहिए, जिससे भरतपुर के गौरवशाली इतिहास के बारे में और महाराजा सूरजमल के बारे में आने वाली पीढ़ियों को जानकारी दी जा सके। विधायक अवाना ने कहा है कि महाराजा सूरजमल ईमानदारी, सच्चाई के प्रतीक थे। विधायक अवाना ने आगे अपनी बात को बढ़ाते हुए कहा कि राजस्थान विधानसभा में सत्र की शुरुआत होने वाली है और मैं विधानसभा में इस बात को सदन के सामने रखूंगा कि महाराजा सूरजमल के इतिहास को राजस्थान सरकार के शिक्षा पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए।